जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, अभी अभी CCS University की तरफ से दो बड़ी अपडेट आई हैं जिनको लेकर बच्चे काफी परेशान थे, तो पूरी डिटेल में आपको बताने वाला हूं और भी काफी सारी अपडेट है, तो आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इस CCS University जुड़ी हुई कोई भी अपडेट होती है सबसे पहले मैं आप तक पहुंचाता हूं इस चैनल के माध्यम से। तो साथियों, बात करते हैं सबसे पहले जो अपडेट है उसके बारे में। साथियों, जो एमफिल कोर्स है वो पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है, लेकिन फिर भी कुछ यूनिवर्सिटी जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है वो एमफिल में एडमिशन ले रही हैं। तो बच्चों को जागरूक होना पड़ेगा, सचेत होना पड़ेगा। यूजीसी की तरफ से अब फिर से क्लियर कर दिया गया है लेटर जारी करके कि 2023-24 के लिए कोई भी आपका एमफिल के लिए एडमिशन नहीं लेगा, यानी कि कोई भी यूनिवर्सिटी एमफिल के लिए किसी भी सब्जेक्ट के लिए कंफ्यूज करती है यूनिवर्सिटी, कंफ्यूज करते हैं लोग कि आपका इस कोर्स के लिए बंद नहीं हुआ है एमफिल, इस कोर्स के लिए बंद नहीं हुआ है, तो ऐसा कुछ नहीं है। पूरी तरीके से जो एमफिल कोर्स है वो बंद हो चुका है। इसके लिए यूजीसी ने फिर से आदेश जारी किए हैं, यानी कि अब एमफिल करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इससे आगे बात करें साथियों दूसरी बड़ी अपडेट की जो CCS University की तरफ से है, तो बच्चों की जो डेट शीट में पेपर थे, कुछ पेपर ऐसे थे जो नहीं थे, तो उनको जारी कर दिया गया है। उनका जो डेट शीट है वो जारी कर दी गई है, वो आप CCS University की वेबसाइट पर देख सकते हैं। तो यानी कि जिन पेपर कोड आपको नहीं मिल रहे थे डेट शीट में, वो जारी कर दिए गए हैं। इससे आगे बात करें साथियों, कुछ बच्चों के जो एडमिट कार्ड है वो जारी नहीं हो रहे, तो उसके लिए जो तरीका है वो थोड़ा सा चेंज कर दिया है। वो बच्चे अपना फॉर्म नंबर ना डाल के अपना आधार नंबर से भी क्या कर सकते हैं, अपना एनरोलमेंट, अ, एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यानी कि एडमिट कार्ड डाउनलोड यदि नहीं हो रहा है तो उसके लिए आप अपना क्या कर सकते हैं, आधार कार्ड नंबर डाल करके अपना फॉर्म, अ, डाउनलोड कर सकते हैं, एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। इससे आगे बात करेंगे साथियों नेक्स्ट अपडेट की, लेकिन आप लोगों से, अ, बातचीत करनी है साथियों, जो आपका विवाद चल रहा है संदीप माहेश्वरी और डॉक्टर विवेक बिंद्रा के बीच में, तो आप किसके पक्ष में हैं, आपको क्या लगता है कौन सही है कौन गलत है, और आप लोगों में से कितने लोग इनको जानते हैं? जानते हैं मतलब पर्सनली रिलेशन तो नहीं होंगे, लेकिन कितने लोग इनके बारे में जानते हैं, कितने लोगों ने इनकी वीडियोस देखी हैं, कितने लोग इनको समझते हैं, तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब बात करते हैं साथियों नेक्स्ट अपडेट की, तो नेक्स्ट अपडेट है साथियों जो आपका CCS University के प्राइवेट के फॉर्म है उनकी जो डेट है वो बढ़ा दी गई है, वो आप 15 जनवरी तक फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो 15 जनवरी तक आप अपने फॉर्म फिल कर सकते हैं, 15 जनवरी तक डेट बढ़ा दी गई है। तो साथियों ऑलमोस्ट मैंने सब सारी चीजें आपको क्लियर कर दी हैं। यदि अभी भी आपको कोई डाउट या क्वेश्चन रह गया है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं जितने जल्द से जल्द होगा उसका आंसर या उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए साथियों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इस तरीके की इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।